दोस्तों, अभी अप्रैल 2023 से debt mutual fund पे टैक्स रेट बढ़ गया है। तो अब सीधा सा एक सवाल आता है मन में कि हम mutual fund में पैसा डालें या फिर सीधा सीधा FD में पैसा डाल दें, क्योंकि FD के इंटरेस्ट रेट्स काफी बढ़ गए हैं पिछले एक साल में। तो इस वीडियो में हम एक डिटेल्ड कंपैरिजन करने वाले हैं, debt mutual fund की भी बात करेंगे, इक्विटी mutual fund की भी बात करेंगे और साथ में उनको FD के साथ कंपेयर करेंगे। कहां पे ज्यादा सेंस बनता है 2023 में पैसा डालने में, अलग-अलग पैरामीटर्स पे हम कंपैरिजन करेंगे। वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगा, बने रहिए। तो दोस्तों, मैंने आपके लिए एक कंपैरिजन चार्ट बनाया है। हम कंपेयर करने वाले हैं एफडीज को, जो नॉन टैक्स सेविंग FD हैं उनकी हम यहाँ पे बात करेंगे, क्योंकि देखिए टैक्स सेविंग FD में आपका पांच साल का लॉक इन हो जाता है। हम यहाँ पे वो सारी इन्वेस्टमेंट्स कंपेयर कर रहे हैं जहां पे लिक्विडिटी का कोई प्रॉब्लम ना हो, यानी कि आप कभी भी पैसा अपना आसानी से निकाल पाएं। फिर साथ में हम कंपेयर करेंगे डेट ओरिएंटेड mutual funds को, यानी कि जहां पे Stocks में पैसा लेस देन 35% लगता है। फिर साथ में हम इक्विटी ओरिएंटेड mutual funds की भी बात करेंगे, जहां पे Stocks में पैसा मोर देन 35% लगता है। अब देखिए, ये जो डेट ओरिएंटेड और इक्विटी ओरिएंटेड mutual funds हैं, इनका difference taxation point of view से काफी ज्यादा हो जाता है। अभी हम जल्दी समझ लेते हैं कि आखिर Taxation कैसे लगता है इन तीनों ही प्रोडक्ट्स पे। पहले अगर हम FD की बात करें तो इस पे Taxation कैसे लगता है। इसमें आपका जो भी स्लैब रेट होता है, अगर आप 30% के ब्रैकेट में है, टैक्स ब्रैकेट में, तो जो भी आपने इंटरेस्ट कमाया FD से, वो सीधा-सीधा उसके ऊपर 30% का टैक्स लग जाएगा। और ये हमेशा से ऐसा ही लगता रहा है, 2023 में ऐसा कोई स्पेशल चेंज नहीं हुआ है। लेकिन स्पेशल चेंज कहां हुआ है, वो हुआ है डेट ओरिएंटेड mutual funds के केस में। यहां पे अब आपका जो Taxation है वो सीधा-सीधा आईटी स्लैब रेट के हिसाब से ही लगेगा। अगर आप 30% ब्रैकेट में आते हैं तो आपका Taxation 30% ही लगेगा, यानी कि अब FD का और debt mutual funds का सेम टैक्स रेट हो गया है। लेकिन 31 मार्च 2023 तक काफी ज्यादा बेनिफिट हो जाता था। वहां पे पहली बात तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स में आपको खाली 20% का टैक्स देना पड़ता था अगर आप 3 साल से ज्यादा के टाइम के बाद उस mutual fund को बेचते थे तो। और साथ में आपको इंडेक्सेशन बेनिफिट भी मिल जाता था। वो क्या होता है, बेसिकली महंगाई की वजह से जो दरें बढ़ी, जो रेट्स बढ़े चीजों के, उसकी वजह से आपका जो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन हुआ, मान लीजिए 1 लाख का आपने mutual fund खरीदा था तो उसके आप एक्विजिशन की कॉस्ट ही 1.5 लाख कर देते, और फिर आपने 2 लाख का अगर 10 साल के बाद वो बेचा तो आपका जो actual profit taxation point of view से कंसिडर हुआ वो 1 लाख कंसिडर नहीं हुआ, वो खाली 2 लाख माइनस 1.5 लाख, आपको इंडेक्सेशन बेनिफिट की वजह से वो जो एक्विजिशन 1.5 लाख हो गया, तो अब आपका प्रॉफिट खाली 50,000 का ही कंसिडर हुआ। उस 50,000 पे आपका खाली 20% का टैक्स लगता, यानी कि खाली 10,000 रुपए टैक्स लगता। लेकिन इस केस में अगर हम आज की बात करें तो सीधा-सीधा आपका जो 1 लाख का प्रॉफिट हुआ है उस पर आपका 30% का टैक्स लग जाएगा, यानी कि सीधा-सीधा 30,000 का टैक्स लग जाएगा। तो 10,000 वर्सेस 30,000 काफी बड़ा डिफरेंस हो गया। अब तीसरा हो गया हमारा इक्विटी mutual funds. तो यहां पे अगर 1 लाख तक के आपके गेन्स होते हैं एक साल के अंदर, उस पे कोई टैक्स नहीं लगता है। ये 1 लाख के गेन्स आपके टोटल डायरेक्ट Stocks में आप इन्वेस्ट करते हैं या फिर इक्विटी ओरिएंटेड mutual funds में इन्वेस्ट करते हैं, ये टोटल आपका 1 लाख तक के गेन पे टैक्स नहीं लगता है। लेकिन अगर 1 लाख के ऊपर का जितना भी गेन है उस पे टैक्स कैसे लगता है?
अगर आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है, यानी कि आपने एक साल से कम में अपने Stocks या फिर स्टॉक Mutual Funds को बेच दिया, तो उसके ऊपर जितना भी गेन है, एक लाख के ऊपर वाला जो गेन है, उस पर लग जाएगा आपका पंद्रह परसेंट का टैक्स। अगर आपने एक साल के बाद बेचा तो आपका टैक्स लग जाएगा दस परसेंट का। तो अगर आप इसे debt mutual fund से कंपेयर करेंगे तो इक्विटी Mutual Fund में काफी बेनिफिट है देखा जाए तो, लेकिन ऑफ कोर्स यहाँ पे रिस्क थोड़ा सा ज्यादा हो जाता है, जिससे अब हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट पैरामीटर्स पे भी। अगर हम एवरेज रिटर्न्स की बात करें तो FD के अंदर आप देखेंगे ऑन एन एवरेज आज की डेट में सेवन परसेंट तो बड़ी आसानी से रिटर्न्स मिल ही रहे हैं। दूसरी तरफ अगर हम डेट ओरिएंटेड Mutual Fund की बात करें तो यहां पे भी आप देखेंगे सात परसेंट से ज्यादा ऑन एन एवरेज रिटर्न्स नहीं मिलते हैं। कुछ Mutual Funds जो debt mutual funds हैं वो दस ग्यारह परसेंट के भी रिटर्न्स दे रहे हैं, लेकिन वो हाई रिस्क कैटेगरी में चले जाते हैं। तो ऑब्वियसली अगर रिस्क आपका बहुत ज्यादा हो रहा है तो आपके रिटर्न्स बढ़ सकते हैं। लेकिन अगर हम ऑन एन एवरेज देखें across the debt mutual funds तो ये सात परसेंट से ज्यादा आपको जनरली रिटर्न्स नहीं मिलते हैं। इक्विटी ओरिएंटेड Mutual Fund की बात करें तो आपको ऑन एन एवरेज अगर हम सारे एक्सपेंसेस निकाल दें Mutual Fund के, तो ऑन एन एवरेज आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं ग्यारह परसेंट के आसपास आपको रिटर्न्स मिल सकते हैं। लेकिन पोस्ट टैक्स रिटर्न अब आपके कितने बनेंगे, टैक्सेशन का भी बहुत बड़ा इफेक्ट होने वाला है। तो अगर हम यहाँ FD की बात करें, अगर आप थर्टी परसेंट ब्रैकेट में आते हैं तो आपको पोस्ट टैक्स रिटर्न्स करीब करीब फाइव परसेंट के बनेंगे। डेट ओरिएंटेड Mutual Fund में भी पहले इंडेक्सेशन बेनिफिट की वजह से काफी फायदा हो जाता था, अब यहां पे भी आपका रिटर्न जो है खाली पांच परसेंट का ही बनेगा। तो FD और डेट ओरिएंटेड Mutual Fund में अब रिटर्न्स में तो कोई खास फर्क पड़ ही नहीं रहा है। इक्विटी ओरिएंटेड Mutual Fund में देखिए आपका जो टैक्स है वो भी कम लग रहा है, तो ग्यारह परसेंट से पोस्ट टैक्स रिटर्न्स में भी कोई बहुत ज्यादा इफेक्ट नहीं आएगा, आपको करीब करीब दस परसेंट के रिटर्न्स तो मिल ही जाएंगे। अगर हम एवरेज देखें तो आपको double returns on an average मिल जाते हैं इक्विटी Mutual Funds में। तो अगर हम कंपैरिजन की बात करें तो FD और debt mutual funds के मुकाबले इक्विटी Mutual Funds में आपको ऑलमोस्ट डबल रिटर्न्स मिल जाते हैं अगर हम पोस्ट टैक्स रिटर्न्स की बात करें। लेकिन ऑफकोर्स इसमें रिस्क थोड़ा सा आ जाता है, तो अब हम रिस्क की भी बात कर लेते हैं। Fixed deposit में वेरी लो रिस्क है, क्योंकि यहां पे एक बैंक के फेल होने के चांसेस तो बहुत ही कम है। दूसरी तरफ अगर हम डेट ओरिएंटेड Mutual Fund की बात करें तो यहाँ पे लो टू मॉडरेट रिस्क है। यहाँ पे देखिए जो बॉन्ड्स के अंदर पैसा लगाया जाता है वो कुछ कॉर्पोरेट बॉन्ड्स के अंदर भी पैसा लगाया जाता है, कुछ रिस्की बॉन्ड्स के अंदर भी पैसा लगाया जा सकता है जब आपके रिटर्न्स बहुत ज्यादा होते हैं, तो हम कहेंगे लो टू मॉडरेट रिस्क है। इक्विटी ओरिएंटेड Mutual Fund की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपके मॉडरेट टू हाई रिस्क की कैटेगरी में ये आ जाते हैं। तो देखिए अब यहाँ पे सीधी सीधी ये बात आती है कि अगर हमें पैसा ही डालना है और हमें लो रिस्क लेना है तो आप देखिए debt oriented mutual fund versus अगर हम FD की बात करें तो रिस्क तो यहाँ पे बहुत कम है और रिटर्न्स हमारे लगभग बराबर आ रहे हैं पांच परसेंट, पांच परसेंट के। तो FD तो बेटर सेंस बनने लग जाती है debt mutual fund के मुकाबले। अब हमारा यहाँ पे एक लास्ट पैरामीटर आ जाता है टाइम होराइजन। कितने टाइम होराइजन के लिए कौन सी इन्वेस्टमेंट बेटर रहती है। अगर हम FD की बात करें तो देखिए शॉर्ट टर्म में अगर आपको पैसा डालना है तो FD definitely makes much more sense. अगर आपको एक साल दो साल के अंदर ही कोई पैसा चाहिए, हो सकता है आपको गाड़ी खरीदनी हो एक साल के बाद, हो सकता है दो साल के बाद आपको घर खरीदना हो, किसी बच्चे की एजुकेशन को फाइनेंस करना हो। सो ऐसे केस में एफडीज और debt mutual funds definitely make more sense. तो यहाँ पे शॉर्ट टर्म होराइजन में आप debt mutual fund या फिर FD के अंदर पैसा डालते हैं और यहाँ पे क्योंकि रिस्क भी हाई है और मार्केट के उतार चढ़ाव भी काफी ज्यादा हो सकते हैं, हो सकता है एक साल के बाद इक्विटी mutual fund के अंदर गिरावट आ जाए, स्टॉक मार्केट के अंदर ही ओवरऑल गिरावट आ जाए। तो यहाँ पे हमेशा लॉन्ग टर्म की जब बात आती है तब हमें इक्विटी mutual funds कंसिडर करने चाहिए। और लॉन्ग टर्म की भी जब हम बात कर रहे हैं तो हम बात करते हैं मोर देन फाइव ईयर्स की। तो ऐसा पैसा जो आपको पांच साल के लिए नहीं चाहिए वही पैसा आपको जनरली mutual funds के अंदर, इक्विटी mutual funds के अंदर डालना चाहिए। लेकिन शॉर्ट टर्म के अंदर जैसे हमने पहले बात की थी, debt mutual funds काफी अट्रैक्टिव होते थे। वो इसलिए होते थे क्योंकि ये जो टैक्स रेट था वो पहले इंडेक्सेशन बेनिफिट की वजह से टैक्स बेनिफिट वहां पे काफी ज्यादा मिल जाता था। तो अब बहुत बड़ा सवाल आता है कि क्या ज्यादातर लोग एफडीज पे मूव करना शुरू हो जाएंगे? देखिए शॉर्ट टर्म में तो मुझे ऐसा ही लगता है कि लोग ज्यादातर एफडीज पे मूव करना शुरू हो जाएंगे, लेकिन कॉर्पोरेट्स हो सकता है अब debt mutual fund में जब अपने बॉन्ड्स के थ्रू पैसा रेज करेंगे तो हो सकता है वो ज्यादा इंटरेस्ट रेट लोगों को प्रॉमिस करना शुरू कर दें, क्योंकि उन्हें भी अपनी इन्वेस्टमेंट्स को ज्यादा अट्रैक्टिव बनाना पड़ेगा। अब यहाँ पे मैं एक चीज और ऐड कर दूं, ये जो debt mutual fund के अंदर इंडेक्सेशन बेनिफिट गया है, ये इंडेक्सेशन बेनिफिट और भी कुछ mutual funds के अंदर चला गया है, जैसे कि गोल्ड mutual fund में अब आपको इंडेक्सेशन बेनिफिट नहीं मिलेगा, हाइब्रिड mutual funds में भी नहीं मिलेगा, फंड ऑफ फंड्स में भी नहीं मिलेगा, और साथ में जो mutual funds इंटरनेशनल इक्विटीज में पैसा डालते हैं उसमें भी ये इंडेक्सेशन बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो अब अप्रैल 2023 के बाद आप कहां इन्वेस्ट करेंगे? आप FD ज्यादा प्रेफर करेंगे या फिर debt mutual funds में अभी भी आप पैसा लगाएंगे? नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, या फिर अगर आप इक्विटी mutual funds प्रेफर करते हैं वो भी मुझे जरूर बताइएगा। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ। I am sure उनको भी कुछ ना कुछ वैल्यू ऐड मिलेगा इस वीडियो से। और अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे से सब्सक्राइब करके अपने फोन में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आपको लेटेस्ट फाइनेंस वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं अगले एक ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक सीखते रहिए, कमाते रहिए और हमेशा की तरह खुश रहिए।